हेलो बिजनेसियंस, क्या आप भी जानना चाहते हैं कि ये mastercard और वीज़ा पैसे कैसे कमाता है और mastercard और वीज़ा का business model क्या है? तो इसी के ऊपर हम भी आज वीडियो लेकर आ गए हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। जब ज़्यादातर लोग mastercard INC के बारे में सोचते हैं तो वे क्रेडिट कार्ड के बारे में सोचते हैं। हालांकि ये सच है कि mastercard brand debit, credit और प्रीपेड कार्ड के लिए दुनिया भर में टॉप लेवलों में से एक है। mastercard खुद को क्रेडिट कार्ड कंपनी नहीं मानता है, बल्कि 2020 की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार mastercard global payments industry में एक टेक्नोलॉजी कंपनी है। जैसे mastercard विभिन्न प्रकार के लेन देन में कई अलग अलग पार्टिसिपेंट्स को जोड़ता है, consumers, merchants, financial institutions, governments और बहुत कुछ। mastercard के रेवेन्यू का बड़ा हिस्सा अपने ग्राहकों द्वारा भुगतान की गई फीस से आता है, जो रोजमर्रा के कंज्यूमर नहीं है, बल्कि mastercard के ग्राहक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे बैंक, जो mastercard ब्रांड के साथ क्रेडिट और डेबिट कार्ड जारी करने के लिए फीस पे करते हैं। ये फीस कहीं रूप ले सकते हैं, जैसे कि हम इस वीडियो में आगे देखने वाले हैं। mastercard के पेरेनियल कॉम्पिटिटर visa INC है की तरह mastercard ने 2000 के दशक के इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग यानी कि IPO से पहले दशकों तक निजी तौर पर आयोजित सफलता का आनंद लिया। दरअसल mastercard वास्तव में इस बात की प्रतिक्रिया के रूप में शुरू हुआ था कि वीज़ा क्या होगा। 1950 के दशक के अंत में बैंक ऑफ अमेरिका कॉरपोरेशन यानी कि BAC द्वारा बैंक कार्ड लॉन्च करने के बाद रीजनल क्रेडिट कार्ड प्रोवाइडर्स का एक कोलिशन 1966 में mastercard लॉन्च करने के लिए एक साथ आया। उस समय इसे इंटर बैंक के रूप में जाना जाता था, जो नए कार्ड की कनेक्टिविटी का रिफ्लेक्शन था वेरियस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में। उस समय से कंपनी कई एक्सपेंशन और रीब्रांडिंग के माध्यम से चली गई है, लेकिन इससे तेजी से ग्लोबल बेस के बीच लगातार पॉपुलैरिटी हासिल की। इन्वेस्टर्स को mastercard पसंद है। क्रेडिट कार्ड ऑपरेटर ने 2020 में 15.3 बिलियन डॉलर्स का नेट रेवेन्यू दर्ज किया, जो पिछले वर्ष की तुलना में 9% कम है। ग्लोबल महामारी के कारण बड़े पैमाने पर अगस्त 28, 2021 तक mastercard का मार्केट कैपिटलाइजेशन 351.03 बिलियन डॉलर्स था। फिर भी सभी इन्वेस्टर्स प्रचार के लिए अंतिम यूजर्स समान रूप से सेटिस्फाइड दिखने को मिला था। जिस ईज के साथ mastercard ट्रांजैक्शन करते हैं वो मर्चेंट्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और निपटान बैंकों के एक एक्सटेंसिव नेटवर्क पर विश्वास करता है, जिनमें से प्रत्येक को केवल मिली सेकंड लेने वाली प्रक्रिया का एक कट प्राप्त होता है। अब जानते हैं mastercard का business model. Mastercard 210 से अधिक देशों और क्षेत्रों में 150 से अधिक करेंसीज में ट्रांजैक्शन की सुविधा प्रदान करता है। हालांकि पेमेंट इंडस्ट्री पर कंपनी का मोनोपोली नहीं है, न केवल वीजा जैसे समान ऑपरेशन के कारण बल्कि नए पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर्स की बढ़ती संख्या के कारण भी। फिर भी यह दुनिया भर में बेहद सफल है। इस सफलता का एक बड़ा हिस्सा mastercard ब्रांड और उसके पास मौजूद कैसेट के साथ है। आमतौर पर एक अकाउंट होल्डर एक व्यापारी के साथ खरीदारी करने के लिए mastercard ब्रांडेड कार्ड का उपयोग करता है। जब ट्रांजैक्शन ऑथराइज होता है तो इश्यूइंग बैंक एक्वायरिंग बैंक को ट्रांजैक्शन की फीस, जिसे स्वाइप कहते हैं, का पे करता है। तब अकाउंट होल्डर से ट्रांजैक्शन की कॉस्ट वसूल की जाती है, जिसमें से एक व्यापारी छूट घटा दी जाती है। mastercard पेमेंट प्रोडक्ट्स को स्वीकार करने वाले व्यापारियों को वैल्यू प्रोवाइड करने में इंटरचेंज फीस महत्वपूर्ण है। mastercard इन फीस जोन से रेवेन्यू जनरेट नहीं करता है। व्यापारी की डिस्काउंट फीस एक्वायरिंग बैंक के लिए कॉस्ट को कवर करने में मदद करता है। तो आप पूछेंगे, भाई तो ये बताओ कि mastercard पैसे कैसे कमाता है? इस सिस्टम में mastercard कहाँ से पैसे कमाता है? तो चले जानते हैं। mastercard उन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से फीस लेता है जो अकाउंट होल्डर एक्टिविटीज के ग्रॉस डॉलर अमाउंट के आधार पर कार्ड जारी करते हैं। Company authorization, clearing and settlement और कुछ सीमा पर और डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन के कवर करने वाले स्विच के लिए गए ट्रांजैक्शन से भी रेवेन्यू जनरेट करती है। mastercard का डोमेस्टिक और इंटरनेशनल बिजनेस फीस। जब आप mastercard से खरीदारी करते हैं तो आप कर्ता बैंक से धन उधार ले रहे होते हैं, जिसका नाम आपके कार्ड पर प्रिंट होता है। ऐसे हजारों बैंक है। mastercard अपने multinode light speed instant payments network का उपयोग करने के लिए उनसे फीस लेकर पैसा कमाता है। mastercard के इनकम स्टेटमेंट में सबसे बड़ा difference international revenue card holder से ली जाने वाली फीस और व्यापारियों के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बीच है, जो उसी देश में प्रोसेस होते हैं जहां ट्रांजैक्शन और बॉर्डर पर वॉल्यूम फीस होता है। फॉर्मर कैटेगरी, जिसे ऑफिशियल तौर पर डोमेस्टिक असेसमेंट के रूप में अकाउंटेड किया जाता है, तो 2020 में फाइनेंशियल ईयर के लिए ग्रॉस रेवेन्यू में mastercard के 23.6 बिलियन के लिए जिम्मेदार है। सीमा पार से वॉल्यूम फीस के लिए उन्होंने कुल 3.5 बिलियन डॉलर्स का खर्च किया। mastercard का transaction processing fees Mastercard business की तीसरी मेजर रेवेन्यू कैटेगरी, जिसे ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग फीस कहा जाता है, 2020 में 8.7 बिलियन US dollar का नेट रेवेन्यू जनरेट किया। वे फीस व्यापारियों के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लिए जाते हैं और दो सब कैटेगरीज में आते हैं, कनेक्टिविटी और transaction switching. Connectivity fees network user से नेटवर्क का यूज करने के लिए चार्ज करने और प्रोसेस में प्रत्येक स्टेप में डिडक्ट करने से आता है। mastercard हर बार जब भी इश्यूअर जो इश्यू करता है, इसको ऑथराइजेशन के लिए अप्रूवल प्राप्त होता है। दोनों पक्षों के बैंकों के बीच ट्रांजैक्शन की जानकारी साफ हो जाती है और हर बार जब फंड एक्चुअली में सेटल्ड होता है तब भी mastercard एक ट्रांजैक्शन स्विचिंग फीस कलेक्ट करता है। फिर से ये कट नैनोस्कोपिक है, लेकिन वे जमा हो जाते हैं। एक्चुअल में mastercard की transaction processing fees domestic estimate की तुलना में साल दर दर साल और भी तेजी से बढ़ रही है। फ्यूचर प्लान्स। mastercard का मानना है कि आने वाली पेमेंट सिस्टम्स पर इसके की एडवांटेजेस में से एक मल्टी रेल नेटवर्क होने की एबिलिटी है, जिसमें Domestic cross border card based और अकाउंट टू अकाउंट ट्रांजैक्शन शामिल है। भविष्य में कंपनी इनमें प्रत्येक चैनल को डेवलप और मजबूत करना जारी रखेगी। ट्रेडिशनल क्रेडिट, डेबिट, प्रीपेड और कमर्शियल प्रोडक्ट्स के लिए कंपनी कंज्यूमर्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को प्रोडक्ट्स के साथ साथ भुगतान योजनाओं और सिस्टम्स के टर्म्स में अधिक से अधिक चॉइस प्रदान करना जारी रखेगी। Mastercard international. Mastercard के ग्रोथ की नए मार्केट्स में डाइवर्सिफिकेशन है। 2020 में यूके सर्विस प्रोवाइडर्स ने mastercard के पे बाय बैंक सर्विस को बढ़ावा दिया, जिसे 2016 में लॉन्च किया गया था, जिसमें Barclays, HSBC, Yoyo wallet, global payments, Wirecard, WorldPay और बार्कलेज शामिल थे, जो यूके के सभी कार्ड ट्रांजैक्शंस का आधा हिस्सा प्रोसेस करता है। बैंक द्वारा पे यूके के कंज्यूमर्स को बैंक अकाउंट से मनी का यूज करके और मोबाइल बैंकिंग ऐप का यूज करके गुड्स और सर्विसेज खरीदने की अनुमति देता है। आखिरकार केवल यूके के लिए नहीं बल्कि ऐप को यूनिवर्सल बनाने के इरादे बना गया था। की चैलेंजेस। हालांकि mastercard global payment services industry में एक प्रमुख खिलाड़ी है, फिर भी इसे महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। इसका सबसे बड़ा गवर्नमेंट रेगुलेशंस है, जैसे कि कंपनी ने अपने पूरे इतिहास में कई एंटी टेस्ट लॉसूट्स का सामना किया है और कई क्षेत्रों में रेगुलेशंस लगातार बदलता रहता है, जिसमें mastercard business करता है। इसे अपने बिजनेस के फलने फूलने को इंश्योर करने के लिए फ्लेक्सिबल और विजिलेंट रहना चाहिए। विशेष रूप से कंपनी के इंटरनेशनल और क्रॉस बॉर्डर बिजनेस को देखते हुए ये इसकी निरंतर सफलता का एक महत्वपूर्ण कंपोनेंट है। इन सब के बाद ये mastercard अपील को कैसे मेंटेन कर पाते हैं, चलिए जानते हैं। mastercard को अपने ट्रांजैक्शन इकोसिस्टम के प्रत्येक सेगमेंट के लिए प्रोडक्ट्स का एक अट्रैक्टिव और मीनिंगफुल सेट प्रोवाइड करना जारी रखना चाहिए। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को ये विश्वास करना जारी रखना चाहिए कि mastercard लोगों के साथ कार्ड जारी करना उनके बेस्ट इंटरेस्ट में है, जबकि व्यापारियों को फीस की भरपाई के लिए प्रोडक्ट्स पर सर चार्जेस लगाने से रोका जाना चाहिए। अन्य पेमेंट सिस्टम्स की तुलना में कार्ड होल्डर को पूरी प्रोसेस को ईजी, एफिशिएंट और कॉम्पिटेंट होना चाहिए। फाइनली, अच्छी तरह से इंटेंस कंपटीशन और वेल एस्टेब्लिश्ड और कंपनियों दोनों से तीव्र प्रतिस्पर्धा को देखते हुए mastercard को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि इसकी पेशकश कम से कम कंपटीशन के सिमिलर हो, यदि बेहतर नहीं है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। आज की केस स्टडी आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ और फैमिली के साथ शेयर करें और उनका नॉलेज भी गेन करने में मदद करें। और ऐसी वीडियो के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करिए और मिलते हैं ऐसे ही अगले कंटेंट के साथ। जय हिंद।